हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तो मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक नई और महत्वपूर्ल चानकारी के साथ दोस्तो इस फूल को तो आप अवस्चे ही पहचानते होंगे ये गेंदे का फूल है इस फूलों का उप्योग ज़्यादा तर हार बनाने में किया जाता है गेंदे के पोदे पर सुन्दर और आकरसक पीले रंग के पुस्प लगते हैं इसकी पत्यों से तीउरक खुस्बू निकलती है इसकी वज़र से घरों और उध्यानों में इसे लगाया जाता है ये दुनिया बर में प्रसिद्ध है इसकी कई प्रजातिया भी पाई जाती है इसमें ज़्यादातर हजारा सुरुनाई कोकहान और दलचक्र प्रमुक है इसके पुस्ब भगवान को चड़ाय जाते है और माला बनाई जाती है दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें बिल आइकन दबाए और ओल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें जिससे हमारी हरने वीडियो की जानकारे आप त जाता है इसे मकबर ने भी कह जाता है इसके अलबाव देश के अलग-अलग भासावों में इसके अलग-अलग नाम है आपके शेत्र में इसे किस नाम से जानते है ये जरूर बताएं दोस्तों इस सुंदर पुसप वाला गेंद्य का बोदा लग-बग आधे फिट से दो फि जो काले रंग वाले लंबे और बारिक होते हैं आयरुव्यद के अनुसार गेंदा स्वाद में कटू, कसीला, तिक्त, सितिल प्रकुर्दिका और पचने में हलका होता है यह रक्त को स्टंबन करने वाला रक्त सोतक, सुजन मिटाने वाला और कपप पित मिटाता है इसके बढ़ाता है और कामोति जना को नश्ट भी करते था है दोस्तों ये दांतों की दर्थ को दूर कर देता है इसके लिए आपको गेंदे के पत्रों का क्वात बना कर कुल्ला करना चाहिए कुछ दिन लगादार और दिन में दो बार ये प्रयोग करें सिग्रही दांतों का बनते हैं अगर आपके दांत पीले पड़ गए हो तो इसका रोजाना इस्तिमाल करने से दांत की चमक बढ़ जाएंगी और सपेद बन जाएंगे इसके पत्तों कारस निकालकर एक से दो बुंद नाक में टपकाने से ही नक्सिर बंध हो जाती है अगर आप कान के दर्थ से परेशान है तो इसके पत्तों के रस्की एक से दो बुंदे कान में टाले सिगल ही कान का तर्त दूर हो जाता है अगर कोई स्वास से परेशान है तो गेंदे के पुसपों के बिजों की घंटे जो उपरी पुसपधार होती है इसका चूर्ण बनाएं और यह चूर्ण पान मातर में मिश्री मिला कर एक चमच पाने के साथ दोसी तीन बार सेवन करें इस प्रयोग से भी कासी और दिमा मिट जाते हैं गेंदे के पोधी की प्रकृती सितल होती है ये बवासिर और अर्ष को मिटा देती है इसके लिए 10 ग्राम गेंदे के ताज्य पत्तों का चुल बनाए और इसमें 2 ग्राम काले मिर्च मिलाए दोनों को अच्छी तरह से मिला कर पीश कर पीजाए कुछ दिन प्रयोग करने से बवासिर मिट जाता है दोस्तों अगर किसी को बवासिर में खुन आने की समस्या है तो गेंदे के सुन्दर पुस्पो को घी में भुन कर दिन म ही मात्रा में मिश्री के साथ मिला कर दूद के साथ सुबह साम सेवन करे तो ये स्टंबन सकती बढ़ाता है और वीरिय भी बढ़ता है लेकिन बीना कुछ मिला है सिर्फ गेंदे के बीजों को कुट कर खाने से काम सकती समापत हो जाती है दोस्तों अक्सर ठंड के मौसम में जाततर लोगों की एडिया पट जाती है अगर किसी को ये परेशानी है तो गेंदे के पत्तो का रस निकाले और वैसलिन में मिलाकर हाथ और पेरो पर लगाए इससे फटी हुई एडिया मुलाइम बन जाती है और पेरो की खुसकी दूर हो जाती है दोस्तों ये स्ट्रियों में होने वाले अधिक रक्तस्त्राव को दूर करता है इसके लिए 5-10 ग्राम इसके पुष्पो का कलक बनाए और 10 ग्राम घी में मिलाकर सिवन करें लगबग 2-3 दिन ये प्रयूक करने से स्त्रियों में होने वाला रक्तप्रदर बंद हो जाता है दोस्तो इस पूरे पोदे के पंचा का रज निकाल कर लगाने से चोट मोच और सुजन आदी समाप्त हो जाते हैं दोस्तो ये किसी भी प्रकार की पत्री को समाप्त कर देता है इसके लिए बिस से 30 मिलिलिलिटर गेंदे के पत्रों को पाने में उबाल कर दिन में 2-3 बार रोजाना पिए लगबग एक पत्री कलकर पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है दोस्तो इसका सिमित मात्रा में ही प्रयोग करें क्योंकि अत्याधिक प्रयोग आनिकारक हो सकता है इसका ज्याधतर प्रयोग काम सकती घटा देता है तो दोस्तो ये थी आज की महत्व पूर्ण चानकारे वीडियो पस